दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके iPhone में app store से इंस्टाग्राम ऐप जो है वो डाउनलोड नहीं हो रहा है, इंस्टॉल नहीं हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके अगर बैकग्राउंड में app store पड़ा है, मतलब app store इस टाइप से आपका खुला है, तो आप इसको इस टाइप से बैकग्राउंड से हटा दीजिए, ठीक है, पूरी तरह से बंद कर दीजिए, मिनिमाइज से हटा दीजिए। उसके बाद आप दोबारा से खोल करके और डाउनलोड करके देखिए, इंस्टाग्राम होने लगा तो ठीक है, नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, एक बार आप अपने में फ्लाइट मोड लगाएंगे, फ्लाइट मोड लगाने के बाद हटा देंगे और फिर से डाउनलोड करने की कोशिश करेंगे। होने लगता है तो ठीक है, नहीं होता है तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे अपने iPhone में सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर करेंगे नीचे की ओर स्क्रॉल और क्लिक करेंगे जनरल पे। जनरल पे क्लिक करते ही आपको एक आईफोन स्टोरेज का ऑप्शन दिखाएगा, इस पर क्लिक करिए और देख लीजिए आपके में स्टोरेज भर तो नहीं गया है पूरा। अगर भर गया है तो खाली कर लीजिए थोड़ा बहुत, उसके बाद आपके में इंस्टाग्राम डाउनलोड हो जाएगा। बट इन केस स्टोरेज खाली है फिर भी नहीं डाउनलोड हो रहा है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ से बैक करेंगे और ऊपर सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अगर आपके में आईओएस अपडेट आया हुआ है तो आपको अपने में सिस्टम अपडेट कर लेना है और इससे आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। Okay, but in case system update नहीं आया हुआ है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर जो है एक बार चेक कर लीजिए आपके में नेट चल रहा है कि नहीं, यूट्यूब वगैरह खोल करके देख लीजिए या कोई और ऐप चला के देख लीजिए। अगर नेट चल रहा है तब तो जो हम स्टेप अभी आगे बताएंगे वो करिएगा, अदरवाइज अगर नेट ही नहीं चल रहा है तो वैसे भी नहीं डाउनलोड होगा फिर इंस्टाग्राम। ओके, तो आपको करना क्या है, आपको यहीं सेटिंग्स में ही चले जाना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करना, नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और ट्रांसफर और रीसेट आईफोन पे क्लिक करना है, रीसेट पे क्लिक करना है और रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करके यहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए अपना और फिर से रीसेट पे क्लिक कर दीजिएगा जब पूछेगा, बस आपके में नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट हो जाएंगे और उसके बाद आप डाउनलोड करके देखिए आपके में फेसबुक डाउनलोड होने लगेगा। इन केस फिर भी नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, होम कर लेंगे, app store पर चले जाएंगे, प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, नीचे की ओर सबसे स्क्रॉल करेंगे, साइन आउट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी एप्पल आईडी यहाँ से साइन आउट हो जाएगी। अब सिंपली दोबारा साइन इन कर दीजिए, sign in with Apple ID पे क्लिक करिए, कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए, ओके, और यहाँ पे है जो है आपकी आईडी दोबारा से साइन इन हो जाएगी और उसके बाद आप डाउनलोड करके देखिए आपके में डाउनलोड होने लगेगा। इनकेस फिर भी नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, आप अपने में simply power button and volume up button दबाएंगे, यहाँ पे स्लाइड टू पावर ऑफ कर देंगे, आईफोन स्विच ऑफ हो जाएगा आपका। दोबारा से पावर बटन दबा करके स्विच ऑन कर लेंगे और बस अब आप डाउनलोड करके देखिए आपके में डाउनलोड होने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।